हेलो दोस्तों दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप Play Store Se Payment Method जैसे कि Debit Card, Credit Card या फिर यूपीआई को कैसे डिलीट कर सकते हो। बेहद ही आसान है, लेकिन इसके बारे में बहुत सारे लोगों को अभी भी नहीं पता है। और अगर आप भी जानते नहीं होंगे और आप डिलीट करवाना चाहते हो Play Store Se Payment Method को, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, आपके लिए बहुत ही हेल्पिंग रहने वाला है। और ऐसे ही हेल्पिंग वीडियोस मेरी तरफ से हमेशा पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर देना, ताकि आप कभी भी कोई भी मेरा वीडियो मिस ना कर सको। मेरा नाम हरीश है और मेरे चैनल का नाम है मास्टर ट्रिक टेक्नोलॉजी एडवाइस। तो चलिए इस वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं। दोस्तों Google Play Store Se Payment Method जैसे कि Debit Card, Credit Card या फिर यूपीआई को डिलीट करने के लिए सबसे पहले आपको आपके मोबाइल के Play Store में लॉगिन करना होगा। जैसे आप लॉगिन करोगे आपके सामने इसी तरह की स्क्रीन आ जाएगी। तो यहाँ पर अब आपको ऊपर की तरफ तीन डैश नजर आ रहे होंगे, तो इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। जैसे आप क्लिक करोगे बिल्कुल यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको Payment Method का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। जैसे आप क्लिक करोगे बिल्कुल यहाँ पर अब आपके सामने सारे Payment Method आ जाएंगे जो आपने आज तक Google Play Store में यूज़ किए हैं, जो लिंक्ड है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो ऊपर की तरफ मेरे मोबाइल में गूगल प्ले बैलेंस दिखा रहा है, नीचे मेरे Debit Card शो हो रहा है और उसके नीचे बिल्कुल यहाँ पर यूपीआई आईडी शो हो रहा है। तो यहाँ पर अब मेरा Debit Card और यूपीआई आईडी को डिलीट करके बताऊंगा। तो इसके लिए अब आपको नीचे जाना है और नीचे आपको मोर पेमेंट सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, तो इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। जैसे आप क्लिक करोगे बिल्कुल अब आपके सामने इस तरह की स्क्रीन ओपन हो जाएगी, जहां पर आपके Play Store के सारे Payment Method नजर आ जाएंगे। तो यहाँ पर अब आपको मान लीजिए कि Debit Card को डिलीट करना है, जैसे कि मैंने बताया, तो इसके लिए आप Debit Card देख सकते हो, तो नीचे उसके रिमूव का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक करके रिमूव कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही मैंने रिमूव के ऑप्शन के ऊपर क्लिक किया बिल्कुल आपके सामने भी इसी तरह की स्क्रीन आ जाएगी। तो यहाँ पर इस कार्ड को रिमूव करने के लिए आपको दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा, कोई भी। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पर मैं गूगल प्ले बैलेंस ही सिलेक्ट कर देता हूँ और नीचे सेव एंड रिमूव के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं क्लिक करूंगा बिल्कुल अब आप देख सकते हो यहाँ पर मैसेज आ चुका है कि मेरा मास्टर कार्ड जो कि Debit Card है वो रिमूव हो चुका है। तो चलिए यहाँ पर मैं अब ओके के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैंने ओके के ऑप्शन के ऊपर क्लिक किया, अब यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा मास्टर कार्ड रिमूव हो चुका है। तो इसी तरह से अगर आप यूपीआई आईडी या फिर क्रेडिट कार्ड भी रिमूव करना चाहते हो तो यही मेथड है। तो चलिए यहाँ पर मैं यूपीआई आईडी रिमूव करके बता देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो आपके सामने मेरा यूपीआई आईडी नजर आ रहा है, तो नीचे उसके बिल्कुल रिमूव का ऑप्शन मिल रहा है, तो इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं रिमूव के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा बिल्कुल यहाँ पर Remove Payment Method का पेज आ चुका है और यहाँ पर आपको रिमूव का ऑप्शन देखने मिल रहा है, तो इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए।
जैसे आप रिमूव के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे, अब आप देख सकते हो यहाँ से मेरा यूपीआई आईडी भी गायब हो चुका है। दोस्तों तो चलिए अब हम जाते हैं Play Store में और वहाँ पर चेक करते हैं कि हमारा जो Debit Card है और यूपीआई आईडी है वो नज़र आ रहा है कि नहीं। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर दोबारा हम Play Store में आ चुके हैं और यहाँ पर हम Payment Method में चले जाएंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं तीन डैश के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और पेमेंट मेथड्स के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो अब मेरे Payment Method में मेरा मास्टर कार्ड जो कि Debit Card है वो नज़र नहीं आ रहा है और यहाँ से मेरा यूपीआई आईडी भी गायब हो चुका है। दोस्तों तो इस तरह से आप Play Store Se Payment Method को रिमूव कर सकते हो। दोस्तों उम्मीद है मुझे आपको इस वीडियो में सारी कुछ बातें समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल होगा तो डेफिनेटली कमेंट कर देना, मैं उसका रिप्लाई दे दूंगा। और अगर आपको ये वीडियो हमेशा की तरह हेल्पफुल लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना मेरे चैनल को। मैं ऐसे हेल्पिंग वीडियोस आपके लिए रोजाना लाते रहता हूँ। तो अभी के लिए bye bye, see you, take care guys.